नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mohit Rai और स्वागत है आप सभी का InFocus Civil Academy ICA में। दोस्तों आज हम लोग जीएस का एक बहुत बड़ा मेजर पोर्शन कवर शुरू करने जा रहे हैं और वो है geography यानी भूगोल। दोस्तों अगर हम लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का जो सिलेबस है उसको हम लोग ध्यान में रखें तो अपने पढ़ाई की दृष्टि से, अध्ययन के लिहाज से हम लोग इसको दो भागों में बांट सकते हैं geography को। एक होता है Indian geography और एक होता है वर्ल्ड geography. वर्ल्ड geography और Indian geography. लेकिन कहीं ना कहीं अगर हम लोग जो पिछले साल के लगभग सभी एग्जाम्स के जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं उनका एक जनरल एवरेज बेसिस पे ट्रेंड एनालिसिस करें तो हम लोग को ये एक बात समझ में आती है कि यहाँ पर Indian geography की जो इम्पोर्टेंस है वो वर्ल्ड geography से कहीं ज़्यादा है। Indian geography की इम्पोर्टेंस वर्ल्ड geography से कहीं ज़्यादा है। तो इसलिए हम लोग के अगर हम लोग देखें तो पहले हम लोग को ये कोशिश करनी चाहिए कि Indian geography हम लोग बहुत अच्छे से समझ लें, क्योंकि यहाँ से जो वनडे एग्जाम्स जितने भी हैं उनमें ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। ऐसा क्यों है? अगर हम लोग इसका कारण पे बात करें तो एक शॉर्ट में हम लोग समझ सकते हैं कि जो हमारा वर्ल्ड geography है वो दरअसल हमारे कॉन्सेप्ट्स बनाता है, कॉन्सेप्ट डेवलप करता है। मतलब जैसे हम लोग वहाँ पे ये समझ रहे होते हैं कि अगर जो जियो मॉर्फोलॉजी है या भू आकृति विज्ञान है वर्ल्ड geography का पहला चैप्टर, तो उसमें हम लोग ये समझ रहे होते हैं कि कहीं अगर भूकंप आ रहा है, ज्वालामुखी आ रहा है तो वो क्यों आ रहा है, क्या कारण है, कैसे आता है, यहीं पे क्यों आता है, ये चीज़ें समझ रहे होते हैं। उसका जो अगला चैप्टर क्लाइमेटोलॉजी या जलवायु विज्ञान, उसमें हम लोग ये समझने की कोशिश करते हैं कि भाई बारिश कहाँ पे हो रही है, कहाँ पे नहीं हो रही है, कहाँ पे बादल बन रहे हैं, ये वर्षा होती है यहाँ पे तो क्यों होती है। तो ये सब चीज़ें हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। वही अगर Indian geography की बात करें तो Indian geography में हम लोग उसका इम्प्लीकेशन ज़्यादा देखते हैं। तो आप देखेंगे कि जो civil सर्विसेज के एग्जाम्स होते हैं वहाँ पर तो वर्ल्ड geography से प्रश्न पूछे जाते हैं, वो भी मेंस में जहाँ पे लिखने का आता है। लेकिन जब उन्हीं का प्री होता है या फिर कोई अन्य एग्जाम्स, वनडे एग्जाम्स जो होते हैं उनमें जब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो multiple choice question MCQ based जो प्रश्न होते हैं उनमें हमेशा Indian geography के ज़्यादा आने की संभावना रहती है। और इसका एक दूसरा कारण हम इसलिए भी समझ सकते हैं क्योंकि एज एन इंडियन हम लोग को ज़्यादा ज़रूरत है इंडिया के बारे में जानने की। उसके बाद हम लोग कहीं ना कहीं हम लोग को वर्ल्ड के चीज़ों को समझने की ज़रूरत है, कॉन्सेप्ट जानने की ऑब्वियसली ज़रूरत है, लेकिन इंडिया की कीमत पे नहीं। तो इंडिया को हम लोग को ज़्यादा अच्छे से समझने की ज़रूरत है। तो इसलिए देखें तो Indian geography हम लोग के लिए ज़्यादा स्कोरिंग हो जाती है।
और यही कारण है कि हम पहले शुरू कर रहे हैं Indian geography को। आइडियली हम लोग को वर्ल्ड को शुरू करना चाहिए क्योंकि उससे कॉन्सेप्ट हमारे बनते हैं और वो कहीं ना कहीं इंडियन में भी काम आएंगे। लेकिन चूंकि अभी आपके कई सारे एग्जाम्स लगे हुए हैं हाल ही में, तो हमारी ये कोशिश रहेगी कि हम पहले उन सब्जेक्ट्स को पढ़ा दें। जैसे साइंस में जब हम लोग शुरू किया तो हम लोगों ने बायो से शुरू किया, क्योंकि उसका कारण ही यही है कि बायो से पोर्शन, बायो जो है ज़्यादा स्कोरिंग है साइंस में। उसी प्रकार से geography में जब हम लोग ने देखा तो Indian geography ज़्यादा स्कोरिंग है। और Indian geography पढ़ते हुए अगर कहीं पे कॉन्सेप्ट्स की ज़रूरत होती है तो हम लोग थोड़ा सा इसको कॉन्सेप्ट भी, आपका वर्ल्ड geography का भी पोर्शन वहाँ पे उठा के कॉन्सेप्ट भी समझा देंगे ताकि आप लोगों को इसको समझने में कोई बाधा ना हो। लेकिन हम लोग शुरुआत करेंगे इंडियन से ताकि आप लोग जल्दी से अपने एग्ज़ाम में भी अच्छे से अपीयर हो सकें और बाद में बाकी तो हम लोग पूरा देखेंगे ही, ठीक है। तो अब अगर हम लोग अपने सीधा टॉपिक को बिना ज़्यादा घुमाए फिराए सीधा टॉपिक पे अगर आते हैं तो हम लोग देखें, देखते हैं कि आ, सबसे पहले तो हम लोग एक बहुत बेसिक सी चीज़ है वो समझते हैं कि आप में से कई लोगों को ऐसा लगता है कि ये बहुत ही बेसिक चीज़ हो सकती है, लेकिन मैंने ऐसा देखा है ऑफलाइन क्लासेस में कि लोग इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि दिशाओं का क्या ज्ञान होता है, दिशाएं जो है किस तरफ कैसी रहती हैं। तो जब भी हम लोग geography में बात कर रहे होते हैं, वो कोई भी MAP हो, ग्लोब हो, कुछ भी हो, वहाँ पे जब भी बात कर रहे होते हैं तो ये जो ऊपर साइड होती है वो होती है नॉर्थ, नॉर्थ यानी उत्तर दिशा। इसी प्रकार जो नीचे की होती है दक्षिण यानी साउथ, साउथ इंडियन मूवीज आप लोग देखते होंगे तो वो साउथ हो गया। इसी प्रकार से जो इस साइड का है इसको बोलते हैं ईस्ट यानी पूर्व, और इस टाइप इस तरफ जो है उसको बोलते हैं वेस्ट यानी पश्चिम। ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें आमतौर पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। नॉर्थ और साउथ का तो उनको पता है, लेकिन ईस्ट और वेस्ट में जनरली वो कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मेरा ये मानना है कि भले ही बेसिक चीज़ है, लेकिन आप लोगों की इमारत तभी भव्य बनेगी जब आप लोग आ, उसकी नींव मजबूत बनाएंगे। तो चलिए ये एक बात हो गई। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि अगर हम लोग एक पृथ्वी की बात करें तो पृथ्वी जो है वो लगभग गोल आकार की है। वो एग्जैक्टली उसका क्या शेप है वो हम लोग वर्ल्ड geography में देखेंगे, लेकिन यहाँ पे आप समझिए कि लगभग वो गोल आकार की है। ये मान लीजिए कि पृथ्वी है।
तो ये आपकी पृथ्वी हो गई। आप देखे होंगे ग्लोब मिलता है मार्केट में, ग्लोब जो मिलता है वो भी गोलाकार ही लगभग रहता है। तो वैसे ही ये पृथ्वी है मान लीजिए। तो अब ये चूंकि गोला है, गोला उसको बोलते हैं स्फेयर इंग्लिश में, स्फेयर। तो अगर हम इन लोग इसको दो भागों में बांट दें तो ये क्या हो जाएगा, आधा गोला हो जाएगा, यानी हेमी स्फेयर हो जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार से इसको भी अगर हम लोग बांट दें तो ये भी हेमी स्फेयर हो जाएगा। ठीक है, इसको हम लोग आधा गोला ना बोल के हम लोग गोलार्ध बोल दें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसमें गोला और आधा दोनों का मिक्स जो है वो संधि हो गई है, वो गोलार्ध हो गया। ठीक है, अब देखिए अभी हम लोग ने जो दिशाओं का पढ़ा तो उसके हिसाब से आप मन में सोचिए कि इसमें जो उत्तर, उत्तरी गोलार्ध है और दक्षिणी गोलार्ध है वो कौन सा होगा। तो देखिए ये आधा जो है यहाँ से बढ़ गया है, तो यानी ऊपर वाला आधा को हम लोग बोल सकते हैं उत्तरी गोलार्ध, ठीक है, और नीचे वाले आधे को हम लोग दक्षिणी गोलार्ध बोल सकते हैं। इसी प्रकार से अगर हम लोग ऐसे इसको बांटें गोले को, तो फिर हम लोग देख सकते हैं कि ये वाला जो है इसको हम लोग पूर्वी गोलार्ध बोल सकते हैं, और ये वाला जो है इसको हम लोग पश्चिमी गोलार्ध बोल सकते हैं, बोल सकते हैं। तो चलिए अब देखिए हम लोग एक चीज़ और समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो हमारा ग्लोब होता है या जो हमारी पृथ्वी होती है उसको हम लोग तरह तरह की उसकी हम लोग एनालिसिस करने के लिए और इस, उसकी साइंटिफिक स्टडी करने के लिए, यानी ज्योग्राफिकल जो कॉन्सेप्ट्स हैं उसको स्टडी करने के लिए हम लोगों ने इस पर कुछ काल्पनिक रेखाएं खींच दी हैं। ठीक है, वो काल्पनिक रेखाएं जो है वो सबसे पहले देखिए इसको इस तरीके से बांटने पर, यानी पूर्व से पश्चिम इसको बांटने पर जो सबसे बीच वाली रेखा है इसको आपको पता होगा ज़ीरो डिग्री बोलते हैं, ये भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा यानी इक्वेटर। ठीक है, भूमध्य रेखा बोलते हैं, इक्वेटर बोलते हैं और विषुवत रेखा बोलते हैं। ठीक है, तो ये बोल देते हैं। और ये जो है इसी के ऊपर ऐसी कई सारी रेखाएं हमने इसको बांट रखा है। उसका कारण केवल ये है कि हम लोगों को कई सारी स्टडीज़ करनी है। ध्यान रहे ये हम लोग ने एक्चुअल ज़मीन पे जाके उसमें गड्ढा खोद के और कोई लाइन नहीं खींची है, ये केवल और केवल काल्पनिक रेखाएं हैं। ये क्या है ये इस पे हम लोग बहुत डिटेल में एक हम लोग का पूरा चैप्टर होता है अक्षांश और देशांतर रेखाएं वर्ल्ड geography में, उसमें हम लोग बहुत डिटेल में समझ रहे होंगे। लेकिन अभी हम लोग को चूंकि अपने Indian geography को समझने के लिए ज़रूरी है, इसलिए हम बहुत शॉर्ट में आप लोगों को बता रहे हैं कि ये जो रेखाएं होती हैं इनको बोलते हैं अक्षांश रेखाएं। ये सभी जो है वो अक्षांश रेखाएं हैं, इंग्लिश में बोलते हैं लैटिट्यूड्स।
लैटिट्यूड, ठीक है। अक्षांश का मतलब ये जो इसके केंद्र से, यानी जो पृथ्वी का केंद्र है उससे ये कितने डिग्री का कोण बनाती है, ये जो कितने डिग्री कोण बनाती है, मान लीजिए 33 डिग्री कोण बनाती है, तो ये वही उसका जो है वो 33 डिग्री अक्षांश रेखा कही जाएगी, यानी 33 डिग्री वो लैटिट्यूड कही जाएगी, ठीक है। इसी प्रकार से हम लोगों ने इसको खड़े तरीके से भी बांटा है, यानी उत्तर से दक्षिण भी हम लोग ने इसको बांटा है पृथ्वी को, यानी ग्लोब को, तो वो काल्पनिक रेखाएं कही जाती हैं देशांतर, ये कही जाती हैं देशांतर, और इसको इंग्लिश में बोलते हैं लॉन्गिट्यूड, लॉन्गिट्यूड्स, ठीक है। अब इसमें भी कई सारी रेखाएं हैं, इसमें भी कई सारी रेखाएं हैं, और ये जो इसकी जो बीच वाली रेखा है ये भी ज़ीरो डिग्री है, इसको बोलते हैं ग्रीनविच मीन टाइम, यानी, अ, जीएमटी रेखा इसको बोल सकते हैं, ठीक है, ज़ीरो डिग्री बोलते हैं। तो देखिए यहीं से हम लोग का इसके आधार पे हम लोग का टाइम डिसाइड होता है, इसलिए इसको ग्रीनविच मीन टाइम बोलते हैं। बाकी हम लोग आगे समझेंगे कि ये ग्रीनविच क्या है और कैसे टाइम डिसाइड होता है, ये सब चीज़ें हम लोग समझेंगे। फिलहाल इसको हम लोग ज़ीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड ही समझते हैं। अब हमें आपको बताना ये है कि इसमें, यानी कि जब ये जो हमारा ग्लोब है उसमें इंडिया का लोकेशन कहाँ है, ये सारी चीज़ें हमने जो आपको बताई है वो केवल इसी पर्पज़ से बताई है कि जो हमारा ये ग्लोब तैयार होता है या जो हमारी पृथ्वी है उसमें इंडिया का क्या लोकेशन है। देखिए ज़ीरो डिग्री ये है, अ, इक्वेटर आपकी भूमध्य रेखा, और ज़ीरो डिग्री ये वाली है आपकी लॉन्गिट्यूड यानी देशांतर रेखा। तो इसमें इंडिया जो है वो किस तरफ है, इस गोलार्ध में है या फिर इस गोलार्ध में, इधर है, इधर है, किधर है। तो सबसे पहली बात जो आप लोगों को ध्यान रखनी है कि इंडिया जो है वो उत्तरी गोलार्ध में है, ठीक है। तो पहली बात तो उत्तरी गोलार्ध में है वो। और दूसरी बात, ये अक्षांशीय स्थिति अगर देखेंगे कि अक्षांश में किस आधार पे है तो उत्तरी में, क्योंकि अक्षांश में ही केवल उत्तर दक्षिण होता है, ठीक है। तो यानी कि अब ये ज़ीरो डिग्री जो लॉन्गिट्यूड है इसके इधर जाने पे ये सब पूर्वी हो जाएगा और इसके इधर जाने पे पश्चिमी हो जाएगा, ये हमने आपको बताया ही था। इधर जाने पे ये उत्तरी हो जाएगा और इधर जाने पे ये दक्षिणी हो जाएगा। तो अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो ये अक्षांशीय रूप से उत्तरी साइड में है, उत्तरी है, ठीक है, अक्षांशीय रूप से। और जब देशांतर रूप से देखेंगे तो ये पूर्वी साइड में है, तो यानी कि ये पूर्वी साइड में देशांतर रूप से है। तो अब अगर प्रश्न पूछा जाएगा कि भारत की जो स्थिति है, यानी भारत की जो लोकेशन है वो कहाँ पर है, तो अक्षांशीय दृष्टि से वो उत्तरी साइड में है और देशांतरीय दृष्टि से वो पूर्वी साइड में है। अगर इन दोनों को हम जोड़ दें तो ये हमारा बनता है उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है। अब आप लोग शायद समझ गए होंगे कि हमने गोलार्ध और उत्तर और पूर्वी ये सारी दिशाएं और ये सब क्यों समझाया। तो आपका जो सीधा सा एक नंबर प्रश्न बनता है कि भारत की लोकेशन क्या है, तो वो दरअसल उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है। यानी कि अगर हमारा जो है ये मान लीजिए एक ग्लोब है, ठीक है, तो ग्लोब में अगर ये हमारा हो गया जीरो डिग्री जो अक्षांशीय रेखा और ये हो गया जीरो डिग्री देशांतरीय रेखा, तो भारत लगभग जो है इधर कहीं पे है, ठीक है, भारत लगभग इधर कहीं पे है। अब ये जो भारत है इधर कहीं पे, तो इसको अब हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि ये दरअसल कहाँ पर है और क्या इसकी स्थिति है। तो देखिए, एक हम लोग अगर जनरल सा एक भारत का MAP बना लें, देखिए ये हमारा एक बहुत ही सीधा सा MAP है और इसको MAP वैसे तो ना कहिएगा आप लोग, लेकिन बस एक हम समझाने के लिए आप लोगों को बता रहे हैं। देखिए, मान लीजिए कि ये भारत का MAP है जो कि कहीं से नहीं लग रहा है, ठीक है। इसमें अगर हम लोग देखें कि सबसे पहली बात कि इसका जो आकार है वो आपको किसकी तरह दिख रहा है, क्या ये आपको त्रिभुज की तरह दिख रहा है या फिर कुछ हद तक चतुष्कोणीय या चार कोणों वाला दिख रहा है। तो देखिए काफ़ी हद तक जो है ये चतुष्कोणीय है। तो अगर इसका आकार पूछा जाता है, डायरेक्ट प्रश्न आता है कि भारत का जो आकार है वो क्या है, तो लगभग चतुष्कोणीय है। चतुष्कोणीय मतलब चतुष्कोणीय मतलब क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, चार कोण जिसमें हो। तो भारत का आकार जनरली एक ऐसा है मोटा मोटा, ठीक है। आप लोगों ने MAP देखा होगा तो आप लोग उससे समझ भी सकते हैं, ठीक। अब अगर हम लोग बात करें कि अभी जो हम लोग ने दिशाओं को पढ़ा था तो उसको अगर इसमें हम लोग अप्लाई करें तो उत्तर दिशा कौन सी होगी, जो सबसे ऊपर होगी, ठीक है। आप लोगों का मस्तिष्क जो है वो ऊपर होता है, ब्रेन सबसे ऊपर होता है और वहीं से आपके सारे उत्तर आते हैं, तो उत्तर दिशा जो है वो सबसे ऊपर होता है, ठीक है। दक्षिण की आप लोग मूवीज देखते ही हैं, तो यानी कि साउथ इंडिया जो है वो दक्षिण हो गया। उसके बाद इधर जो है आपका ये हो जाएगा पश्चिम, यानी वेस्ट, और ये हो जाएगा पूर्व यानी ईस्ट। ठीक है, तो ये आपका हो गया जो अगर हम लोग भारत के MAP की बात करेंगे तो वो हो गया। ठीक है, अब इसमें हम लोग एक चीज़ देखेंगे कि जो हमारा ये यहाँ पे अक्षांश आ रहा था ज़ीरो डिग्री, ठीक है, ये अक्षांश जो है ये ज़ीरो डिग्री वाला इधर से जा रहा है, इससे बस थोड़ा ही सा ऊपर भारत है, मतलब जो भूमध्य रेखा है वो कहीं ना कहीं ऐसे जो है जा रही है इंडिया के नीचे से। ठीक है, तो एक प्रश्न बहुत पूछा जाता है कि भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है और भारत का देशांतरीय विस्तार कितना है। ये प्रश्न कई बार पूछा गया है और एक इम्पॉर्टेंट है, तो इसको हम लोग समझते हैं कि देखिए जो भूमध्य रेखा है वो ज़ीरो डिग्री है, तो ज़ीरो डिग्री से थोड़ा ही सा ऊपर इंडिया है, ये देख लीजिए आप, थोड़ा ही सा ऊपर इंडिया है। तो इंडिया जो हमारा शुरू होता है वो दरअसल यहाँ पे ये जो सब इसका जो दक्षिणी भाग है यानी जो कन्याकुमारी है, ये कन्याकुमारी ये है आठ डिग्री चार मिनट से, आठ डिग्री चार मिनट। ये हम लोग जब अक्षांश को लिखते हैं तो हम लोग डिग्री में लिखते हैं, डिग्री मिनट सेकंड ऐसे करके लिखते हैं। तो एक एग्जैक्ट अगर देखें तो आठ डिग्री चार मिनट पे ये हमारा जो है कन्याकुमारी है। ठीक है, लेकिन इससे एक और थोड़ा सा नीचे जो भारत का ही हिस्सा है वो है यहाँ पे अंडमान निकोबार है। ठीक है, अंडमान निकोबार है। आगे क्लास में हम लोग डिटेल में डिस्कस कर रहे होंगे कि अंडमान निकोबार में क्या है, कितने द्वीप हैं, क्या हैं, सारी चीज़ें। लेकिन अभी के लिए आप बस ये समझिए कि ऊपरी हिस्सा जो है उसमें अंडमान है और नीचे का हिस्सा जो है वो है निकोबार। तो इसका यानी कि जो निकोबार वाला हिस्सा है वो इससे भी नीचे है, वो आपका ये आठ डिग्री चार मिनट पे ये जो कन्याकुमारी है उससे भी ये नीचे है। तो कन्याकुमारी है उससे भी ये नीचे है। ये आपका पड़ता है ग्रेट निकोबार, ठीक है, इसको ये छः डिग्री चार मिनट पे है, यानी कि दो डिग्री और नीचे है। तो अब देखिए अगर पूछा जाए, ये इसको जो है ग्रेट निकोबार बोलते हैं, ग्रेट निकोबार में है ये, ठीक है। कौन सा पॉइंट है उस पर अभी हम लोग आ रहे हैं। पहले देखिए कि अगर प्रश्न ये पूछा जाए कि सबसे दक्षिणी जो है हिस्सा मुख्य भूमि पे कौन सा है, यानी भारत की ये मुख्य भूमि है और ये जो है ये है भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश जो कि भारत की मुख्य भूमि से हटके है और टापू के रूप में है। ठीक है, तो यहाँ पे मुख्य भूमि में अगर हम लोग देखते हैं कि सबसे दक्षिणी हिस्सा कौन सा है तो वो है कन्याकुमारी। कन्याकुमारी जो है वो आठ डिग्री चार मिनट पे बेस्ड है। और कन्याकुमारी जो हम लोग देखते हैं वो आप देखेंगे कि ये आ, किस राज्य में है, तो ये है तमिलनाडु राज्य में। तो अगर पूछा जाए आपसे कि सबसे दक्षिणी राज्य कौन सा है इंडिया का, तो सबसे दक्षिणी राज्य आपका हो जाएगा ये तमिलनाडु।
ठीक है, उसी तरीके से अगर पूछा जाए कि सबसे पश्चिमी राज्य कौन सा है, तो सबसे पश्चिमी राज्य जो है वो आपका हो जाता है गुजरात। ठीक है, इसी तरीके सबसे पूर्वी राज्य जो है वो हो जाता है आपका अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, सबसे पूर्वी राज्य आप देखेंगे कि अरुणाचल प्रदेश है। आप जब MAP में देखेंगे तो सबसे जो बाहरी हिस्सा निकला हुआ है वो अरुणाचल प्रदेश का ही निकला हुआ है। ठीक है, और सबसे पश्चिमी राज्य वो गुजरात का है, यानी कि जो गुजरात का अगर आप MAP जब देखेंगे तो ये कुछ हद तक ऐसे आ रहा है। तो ये वाला जो हिस्सा है ये आपका हो जाता है गुजरात का ही हिस्सा है ये, और इसको क्या बोलते हैं वो अभी हम लोग आपसे डिस्कस कर रहे हैं। पहले आप ये बताइए कि इसका जैसे सबसे दक्षिणी राज्य है तमिलनाडु, सबसे पश्चिमी राज्य है गुजरात, सबसे पूर्वी राज्य है अरुणाचल प्रदेश, सबसे उत्तरी राज्य कौन सा है तो जम्मू कश्मीर। ठीक है, जम्मू कश्मीर है। यहीं पे प्रश्न गलत हो जाता है क्योंकि अभी तक ये जम्मू कश्मीर ही था, सारी बुक्स में भी आपको अभी तक की जो बुक्स हैं उनमें यही मिलेगा, लेकिन पिछले एक दो सालों में जो चेंजेस हुए हैं, जो हमारे मोटा भाई ने चेंजेस किए हैं, उसमें देखिए जम्मू कश्मीर अब नहीं रहा है। अब आपका सबसे उत्तरी हिस्सा हो गया, सबसे उत्तरी राज्य, सबसे उत्तरी अगर हिस्से की हम लोग बात करें तो वो है लद्दाख। ठीक है, क्योंकि जो सबसे उत्तरी हिस्सा था वो जो पहले जम्मू कश्मीर था उसको अब एक छोटा सा हिस्सा बना दिया गया, जम्मू कश्मीर का ही एक छोटा सा हिस्सा बना दिया गया, और बड़ा सा जो मेजर पोर्शन जो सबसे उत्तरी में था उसको लद्दाख बना दिया गया। अब यहाँ से एक बात और समझिएगा कि जम्मू जम्मू कश्मीर और लद्दाख ये दोनों अभी तक यूनियन टेरिटरी ही हैं, यानी केंद्र शासित प्रदेश ही हैं। ठीक है, तो अगर यहाँ पे प्रश्न केवल ये पूछा है कि सबसे उत्तरी राज्य कौन सा है तो फिर आपको लद्दाख भी नहीं है, यहाँ पे लद्दाख भी गलत हो गया, यहाँ पे आपका आ जाएगा हिमाचल प्रदेश। ये आपको अभी बुक्स में नहीं मिलेगा, जो अभी की लिखी हुई बुक्स हैं उसमें भले ही ये मिल जाए, लेकिन जो पुरानी बुक्स जिससे आप अध्ययन कर रहे हो हो सकता है उसमें ये चीज़ ना हो, तो आप लोग उसको वहाँ पर रेक्टिफाई कर लीजिएगा। सबसे उत्तरी राज्य हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, क्योंकि उसके ऊपर के जो दोनों हैं वो जो है आपके दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं, एक है जम्मू कश्मीर और दूसरा है लद्दाख। तो अगर प्रश्न पूछा जाता है कि सबसे उत्तरी राज्य कौन सा है, हिमाचल प्रदेश, सबसे दक्षिणी राज्य कौन सा है, तमिलनाडु, सबसे पश्चिमी राज्य कौन सा है, गुजरात, और सबसे पूर्वी राज्य कौन सा है, अरुणाचल प्रदेश। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है कि सबसे उत्तरी राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, मतलब राज्य और केंद्र शासित प्रदेश अगर दोनों को कंसीडर किया जाए तो सबसे उत्तरी में आएगा आपका लद्दाख।
ठीक है, सबसे उत्तरी में फिर आएगा लद्दाख, और सबसे दक्षिणी में फिर कन्याकुमारी या तमिलनाडु ना आके सबसे दक्षिणी में फिर आएगा ग्रेट निकोबार या अंडमान निकोबार जिसको हम लोग बोलते हैं, क्योंकि जो केंद्र शासित प्रदेश है उसका पूरा नाम है अंडमान निकोबार। ठीक है, तो अंडमान निकोबार जो है वो हमारा फिर सबसे दक्षिणी राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश हो जाएगा। लेकिन केवल राज्य पूछेगा तो तमिलनाडु। ये सब छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको हमें समझने की ज़रूरत है। और आ, मैं एक चीज़ और आपसे अनाउंस करना चाहूँगा कि हम लोग इसके सारे जो पीडीएफ के नोट्स हैं वो हम लोग अपने टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड करा रहे होंगे। InFocus Civil Academy नाम से ही हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, उसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको सभी एग्जाम्स के ऑफिशियल सिलेबस और पैटर्न ये सब भी मिल जाएगा। उसके साथ ही साथ जो क्लास की पीडीएफ है और जो कुछ अतिरिक्त पीडीएफ हैं जो आपकी एग्ज़ाम के लिए बेहद ज़रूरी हैं, नोट्स हैं, वो सब भी वहाँ पे मिलेंगे आपको। ठीक है, तो अब देखिए ये आ, हम लोगों ने ये चीज़ देख ली। अब उसके बाद देखते हैं कि इनमें जो सबसे पश्चिमी और सबसे पूर्वी हिस्सा है, फिलहाल हम लोग अभी ये डिस्कस कर रहे थे कि ये जो आठ डिग्री चार मिनट है जो दक्षिणी सबसे है, ठीक है, और छः डिग्री चार मिनट। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का जो विस्तार है वो कितने डिग्री से कितने डिग्री तक है, तो ये देखिए जो हमारा अक्षांशीय विस्तार है, ये ये वाली जो रेखा है भूमध्य रेखा, वो अक्षांशीय रेखा है। तो जो अक्षांशीय विस्तार है हमारा वो आठ डिग्री चार मिनट से है, ठीक है, और ये ऊपर जाता है सैंतीस डिग्री छः मिनट तक, ठीक है। तो यानी ये सैंतीस डिग्री छः मिनट ये उत्तरी अक्षांश है, और ये भी आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश है। अब आप लोग ये ना कहिएगा कि ये तो भारत के दक्षिण में है तो ये उत्तरी अक्षांश क्यों है। यहाँ पे ये समझिए, क्योंकि ये जो पूरा हमारा जो हेमिस्फेयर है उसके ये उत्तर में है, यानी कि जो ग्लोब है उसके उत्तर में है, इसलिए हम लोग इसको उत्तरी अक्षांश बोलते हैं। तो ये आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से शुरू होकर के और ये सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तक पहुंचता है, ठीक है। इसी प्रकार से जो देशांतरीय विस्तार है वो कितना है, तो देशांतरीय विस्तार मतलब ये जो है ये हमारी देशांतर जीरो डिग्री देशांतर है। यहाँ से जब हम इधर बढ़ते हैं, अभी तो हम लोग ऐसे बढ़े तो हम लोग ने देखा कि ये आठ डिग्री वाली रेखा थी और छः डिग्री वाली रेखा थी, बल्कि हम लोग इसको आठ डिग्री वाला याद ना ही करें, नहीं तो हो सकता है कि आप लोग कंफ्यूज भी हो जाएं, क्योंकि ज़्यादातर जो प्रश्न पूछा जाता है वो छः डिग्री से रिलेटेड पूछा जाता है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि भारत का सबसे दक्षिणी हिस्सा जो है वो कौन सा है, कहाँ से वो कितने डिग्री पे बेस्ड है, तो आप कहेंगे कि छः डिग्री चार मिनट पे है वो, ठीक है, ना कि आठ डिग्री चार मिनट। अगर वो आपसे पूछे कि मुख्य भूमि पे कौन सा सबसे दक्षिणी हिस्सा है, तब आपका आठ डिग्री चार मिनट होगा। तो इसलिए आप जो कुछ बुक्स में ऐसा है कि वहाँ पर छः डिग्री चार मिनट को ना लिख के सीधा आठ डिग्री चार मिनट को ही लिखा है, लेकिन वो आपका गलत हो जाएगा क्योंकि वो केवल मुख्य भूमि का है, इसको भी तो भारत का हिस्सा ही मानेंगे ना। तो इसलिए हम लोग छः डिग्री चार मिनट से लेकर के और सैंतीस डिग्री छः मिनट तक ये हम लोग की अक्षांशीय विस्तार कहा जाएगा कि मतलब अक्षांश में हम लोग यहाँ से ये आठ डिग्री चार मिनट से लेकर के और ये सैंतीस डिग्री छः मिनट तक हम लोग आ रहे हैं। तो देखिए कहीं ना कहीं ये जो तैंतीस डिग्री वाली आप लोग हल्का सुने होंगे कि ये जो कर्क रेखा है वो कहीं ना कहीं भारत के बीचों बीच से होके गुजरती है। तो उसका कारण ही यही है क्योंकि हम लोग सैंतीस डिग्री तक जा रहे हैं, ठीक है, आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट तक, ये आप लोगों को रट लेना है, इससे प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। अब हम लोग बात करें कि जो देशांतरीय विस्तार है वो कितना है, तो देखिए देशांतर जो है ये हमारा जीरो डिग्री देशांतर है, उससे जब हम लोग पूरब की ओर जाते हैं तो पूर्वी साइड में ही है, और पूर्वी साइड में ये शुरू होता है अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर के सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक, ठीक है। तो ये अड़सठ डिग्री साठ मिनट जो है, सिक्सटी एट डिग्री सात मिनट, मिनट को हम लोग ऐसे ऊपर वन के तौर पे लिखते हैं, तो अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी से लेकर के, पूर्वी देशांतर से लेकर के, और ये हो गया सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक। अगेन आप ये ना सोचिएगा कि ये तो पश्चिम में है तो पूर्वी देशांतर, चूंकि ये पूरा जो है हेमिस्फेयर के पूर्वी साइड में है, इसलिए हम लोग यहाँ पे अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक है। तो आप लोग जब भी इसको याद करें तो आप लोग बल्कि इसको पूरा पूरा याद कीजिए। एक मैं लिख देता हूं यहाँ पे कि छः डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से, उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तक, उत्तरी अक्षांश तक। इसी प्रकार से अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से, पूर्वी देशांतर से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक। अब ये पूरा याद करना इसलिए जरूरी है क्योंकि इसी से प्रश्न पूछा है। वो ये भी पूछ सकते हैं छह डिग्री चार मिनट है, सैंतीस डिग्री छह मिनट, इस पे भी पूछ सकते हैं प्रश्न। वो इस पे भी बना सकते हैं कि ये उत्तरी है, पूर्वी है, और इस पे भी बना सकते हैं कि अक्षांशीय विस्तार कितना है, देशांतरीय विस्तार कितना है। तो ये सारी चीज़ें याद करनी जरूरी है, नहीं तो अक्सर लोगों को कन्फ्यूजन हो जाती है और वो इस चीज़ को नहीं समझ पाते हैं।
ठीक है, तो चलिए हम लोगों ने ये डिस्कस कर लिया कि इसका क्या आ, मतलब कितना विस्तार है। अब अगर हम लोग बात करें कि ये जो इसका जो पॉइंट्स हैं, ये जो चारों तरफ पॉइंट हैं, वो एग्जैक्टली उस राज्य में क्या कहे जाते हैं, उस पर हम लोग बात कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो हम लोग देखते हैं कि ये जो आ, सबसे उत्तरी हिस्सा है, इसको हम लोग बोलते हैं इंदिरा कॉल। इंदिरा कॉल बोलते हैं। इंदिरा कॉल में कॉल का मतलब होता है बेसिकली इंदिरा, ऑब्वियसली जो इंदिरा जी हमारी पीएम रही थी उनके नाम पर है। और कॉल का मतलब होता है पास, पास का मतलब दर्रा, Hindi वाला पास नहीं, इंग्लिश वाला पास, दर्रा। दर्रा होता है देखिए बेसिकली जो माउंटेन्स होते हैं उसके बीच में आ, उसको रास्ते को पार करने के लिए, मतलब उन माउंटेन्स को पार करने के लिए जो रास्ते होते हैं उसको हम लोग दर्रा बोलते हैं। मतलब वो माउंटेन्स पे जब लोग इधर से उधर मूव करते हैं तो वो जो है दर्रे के ही थ्रू मूव करते हैं। आपने सुना होगा बनिहाल, जोजला, जलेपला, ऐसे करके कई सारे दर्रे हैं, ठीक है। तो वो जो है दर्रा का मतलब हो गया कि रास्ता जो पास करने के लिए होता है उसको बोलते हैं। तो इंदिरा कॉल जो है हमारा सबसे उत्तरी हिस्सा है, जो इस समय है कहाँ पर, लद्दाख में। ये है लद्दाख में। पहले ये जम्मू कश्मीर में था, लेकिन अब चूंकि वो लद्दाख का हिस्सा है तो इसलिए लद्दाख में है ये। लेकिन पुरानी बुक्स में आपको जम्मू कश्मीर ही अभी भी मिलेगा। उसके बाद देखिए, अच्छा ये इसमें जो है ये पास को हम लोग ला भी बोलते हैं, इंग्लिश में ऐसे एल ए ला ये भी बोलते हैं। जैसे आपने सुना होगा नाथू ला, तो ला का मतलब भी दर्रा ही होता है, ठीक है। ये जो है आपका, आपने सियाचिन ग्लेशियर सुना होगा। सियाचिन ग्लेशियर बहुत चर्चित रहता है, वहाँ पे हमारे जो इंडियन सोल्जर्स हैं उनकी एक स्ट्रेटेजिकली जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट जगह है इंडिया के लिए। मतलब रणनीतिक रूप से हम लोग वहाँ पे फ़ायदे में रहते हैं और वो काफ़ी ऊंचाई पे है तो हम लोग को बहुत फ़ायदा होता है उससे। तो सियाचिन ग्लेशियर पे भारत का पूरा कंट्रोल है और उसके ये उत्तर में ही पड़ता है इंदिरा कॉल, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग सबसे दक्षिणी हिस्सा देखें तो सबसे दक्षिणी हिस्सा जो भारत का है वो आता है यहाँ पे छः डिग्री चार मिनट पे। इसको हम लोग बोलते हैं इंदिरा पॉइंट। तो इसको हम लोग बोलते हैं इंदिरा पॉइंट। और ये इंदिरा पॉइंट भी ऑब्वियसली इंदिरा गांधी के ही नाम पर है। और इंदिरा पॉइंट जो है वो आपका पड़ता है ग्रेट निकोबार में। यहाँ पे लिखा हुआ है कि ग्रेट निकोबार में इंदिरा पॉइंट पड़ता है। ये कौन सा पॉइंट है, तो छः डिग्री चार मिनट वाला ही ये पॉइंट है। और इंदिरा पॉइंट को जब इंदिरा गांधी के नाम पर नहीं रखा गया था तब इसको बोलते थे पार्सन पॉइंट या पिग्मेलियन पॉइंट। पार्सन पॉइंट या पिग्मेलियन पॉइंट। तो ये इसका पुराना नाम था, अभी इसको इंदिरा पॉइंट के नाम से जानते हैं, ठीक है। लेकिन फिर से वही बात कि अगर पूछा जाए कि मुख्य भूमि पे सबसे दक्षिणी हिस्सा कौन सा था, तो वो था देखिए कन्याकुमारी, ठीक है, जो कि आपका पड़ता है तमिलनाडु में। वहीं पे आपने सुना होगा कि रामेश्वरम है, विवेकानंद रॉक है, ये सब चीज़ें घूमने वाली भी हैं, तो कन्याकुमारी में ये कन्याकुमारी आप देखिए कि ये जो भारत का ये हिस्सा जो है ये प्रायद्वीप बोला जाता है। प्रायद्वीप मतलब पेनिनसुला इंग्लिश में बोलते हैं, प्रायद्वीप, प्रायद्वीप बोलते हैं इसको, यानी पेनिनसुला। पेनिनसुला वो होता है जो तीन तरफ से समुद्र से घिरा होता है। ये हम लोग वर्ल्ड geography में इसको पढ़ेंगे, लेकिन अभी ये समझ लीजिए कि ये तीन तरफ से समुद्र से घिरा होता है। और भारत के जो है पूर्वी साइड में आप देखेंगे तो ये बंगाल की खाड़ी है, bay of Bengal, bay of Bengal, Bengal की खाड़ी, ये है समुद्र। और पश्चिमी साइड में देखेंगे तो अरब सागर है, पश्चिमी साइड में अरब सागर है, और दक्षिणी साइड में है हिंद महासागर, ठीक है। तो भारत जो है वो भारत का जो दक्षिणी हिस्सा है, यानी जो आधे के नीचे वाला हिस्सा है, वो प्रायद्वीप कहा जाता है, पेनिनसुला कहा जाता है, क्योंकि वो तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है। हर उस संरचना को प्रायद्वीप कहते हैं जो कि तीन तरफ से समुद्र से घिरा होता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि ये जो कन्याकुमारी है, ये तो एग्जैक्ट एकदम प्रायद्वीप का सबसे दक्षिणी हिस्सा है। तो कमाल की बात यह है कि यहाँ पर तीन समुद्र मिलते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी लोकेशन है जहाँ पर अरब सागर, बंगाल की खाड़ी और हिंद महासागर, ये सारी चीज़ें, ये सब मिलता है वहाँ पे, मतलब तीनों ज्वाइंट होते हैं। उसके बाद एक चीज़ हम लोग और देखेंगे जो अक्सर प्रश्न पूछा जाता है कि इसका जो लंबाई है और जो चौड़ाई है, उनमें से आप पहले तो ये बताइए कि ये कौन सी ज़्यादा लग रही है आप लोगों को। तो देखिए एकदम क्लियरली MAP को देखने पे साफ पता चलता है, हालांकि ये MAP नहीं है, लेकिन जब आप MAP को भी देखेंगे तो आपको साफ पता चलेगा कि इसकी लंबाई जो है वो चौड़ाई से थोड़ी ज़्यादा है। लंबाई जो है वो चौड़ाई से थोड़ी सी ज़्यादा है, ठीक है। तो जो इसकी चौड़ाई है, यानी जो पूर्व से पश्चिम का हिस्सा है, वो आपका पड़ता है 2933 किलोमीटर, ठीक है। और वही जो लंबाई है वो पड़ता है आपका 3214 किलोमीटर। तो ये जो है आपका, यानी कि यहाँ से यहाँ तक जो हिस्सा है ये है 3214 किलोमीटर, और ये वाला जो हिस्सा है ये है 2933 किलोमीटर।
ये आपको रटना है, ये भी प्रश्न कई बार पूछा जाता है। आप इसको इस तरीके से देख सकते हैं कि जो आ, ये थ्री टू वन थ्री, उससे कम टू, उससे कम वन, और फिर ये थ्री से एक ज़्यादा फोर। तो इसको आप कुछ इस तरीके से याद रख सकते हैं कि मतलब थ्री टू वन फोर ऐसे करके है। और दूसरा जो है उनतीस सौ तैंतीस, उनतीस चार तैंतीस, तो इस तरीके से है। आप लोगों को कुल मिला के इसको रटना ही है, इसका कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि ये प्रश्न डायरेक्ट आते हैं। तो जो लंबाई है वो है आपकी बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर और जो चौड़ाई है वो है आपकी उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। इसी को दूसरे शब्दों में हम लोग ऐसे भी कह सकते हैं कि लद्दाख से लेकर कन्याकुमारी तक का हिस्सा है बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। इसी तरीके इसी को अगर तीसरे तरीके से हम लोग कहें तो इंदिरा कॉल से लेकर के और कन्याकुमारी तक का हिस्सा है बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। इसी तरीके से जो पश्चिम में है, पश्चिम से लेकर पूर्व यानी गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश, वो हिस्सा है उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। अब अगर देखें कि सबसे जो पश्चिमी पॉइंट है वो कौन सा है, तो सबसे पश्चिमी पॉइंट गुजरात में एक पड़ता है गुहार मोती करके। ये आप लोग याद कर लीजिएगा, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। गुहार मोती, ये गुहार से गुजरात, ये जो है उससे आपका देखिए गुहार मोती गुजरात में है। इसी प्रकार से पूर्व में जब अरुणाचल प्रदेश की बात आती है तो किबिथू, किबिथू ये जो है सबसे पूर्वी हिस्सा है भारत का, यानी सबसे अगर कोई पूर्वी पॉइंट है, जैसे इंदिरा कॉल है, इंदिरा पॉइंट है, उसी प्रकार से ये गुहार मोती और किबिथू है, जो कि सबसे पश्चिमी हिस्सा गुहार मोती गुजरात, सबसे पूर्वी हिस्सा किबिथू अरुणाचल प्रदेश है। ठीक है, कुछ किताब में ये अरुणाचल प्रदेश का वालांगू मिले, मिलता है, लेकिन ये किबिथू को माना जाता है। ठीक है, इसके बाद एक और चीज़ हम लोग देख लेते हैं। ये सारे जितने भी आपको फैक्ट्स बताए जा रहे हैं यहाँ पे, आप ये समझ लीजिए कि ये ऐसे फैक्ट्स हैं जो सारे के सारे अभी तक किसी ना किसी एग्जाम्स में पूछे गए हैं और बार-बार पूछे जाते हैं, और इसीलिए इनके आगे की भी पूछे जाने की संभावना है। तो आपके जितने भी ये पेट का एग्ज़ाम हो या फिर जैसे और जो पीसीएस लेवल का एग्ज़ाम या यूपी ट्रिपल एस सी का अन्य कोई एग्ज़ाम, लेखपाल वगैरह, बिहार एसआई, बिहार पुलिस, ये सब का एग्ज़ाम हो, उन सभी में आप देखेंगे कि आपको ये जो प्रश्न है ये रिपीटेडली मिलते हैं। उसका कारण ही यही है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस वजह से। अब हम लोग अगर देखें कि भारत का हम लोग ने लंबाई देख ली, चौड़ाई देख ली, अब अगर देखें कि क्षेत्रफल जो है वो भारत का कितना है, तो एक डेटा आपको और एकदम कंठस्थ करना है क्योंकि डायरेक्ट प्रश्न यहाँ से भी मिलता है और ये आप लोगों को कुछ समय बाद वैसे भी याद हो जाता है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई जगह पे इसका प्रश्न मिलता है तो आप लोगों को वैसे भी याद हो जाएगा।
तो ये है बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर। ठीक है, तो भारत का जो क्षेत्रफल है वो है बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर, और इसमें आप इसको स्क्वायर किलोमीटर बोलते हैं, किलोमीटर नहीं स्क्वायर किलोमीटर। तो अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो भारत का कौन सा स्थान है पूरे विश्व में? आप एक ये प्रश्न जो है अक्सर पूछा जाता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का कौन सा स्थान है, तो भारत जो है सातवें नंबर पे है। जनसंख्या की दृष्टि से भी पूछा जाता है तो वो तो आप लोगों को पता ही होगा कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का दूसरा स्थान है और पहले नंबर पे है चाइना, ठीक है, और दूसरे नंबर पे है इंडिया। लेकिन क्षेत्रफल की जब बात आती है तो क्षेत्रफल की दृष्टि से यानी एरिया के लिहाज से भारत का जो स्थान है वो सेवेंथ है, सातवां है। और ये सातवां कैसे है, मतलब इससे जो ऊपर के जो बड़े हैं वो छह कंट्रीज कौन से हैं? तो देखिए जब भी आप MAP देखेंगे <coughs> तो आप जब MAP देखेंगे तो आपको क्लियरली दिख जाएगा, इसको हम मिटा देते हैं। MAP जब भी आप लोग देखेंगे वर्ल्ड का तो उसमें आप लोगों को क्लियरली दिखेगा कि जो सबसे बड़ी कंट्री है वो तो है रसिया, ठीक है, सबसे बड़ी है रसिया। उसके बाद अगर कोई दूसरी दिखती हुई सबसे बड़ी कंट्री दिख जाएगी उसमें कॉमनली तो वो है कनाडा। उसके बाद की कंट्रीज में हो सकता है कि हम लोग उतना मतलब क्लियरली आइडेंटिफाई ना कर पाएँ क्योंकि वो जो है लगभग सभी बराबर टाइप की दिखेंगे। लेकिन आप समझिए कि रसिया है, कनाडा है, उसके बाद आता है अमेरिका, कनाडा के ठीक नीचे, और उसके बाद आता है आपका चाइना। रसिया हो गया, कनाडा हो गया, अमेरिका हो गया, चाइना हो गया, फिर ब्राज़ील आता है, उसके बाद आता है आपका ऑस्ट्रेलिया, और उसके बाद आता है इंडिया। तो आप देखिए one two three four five six seven, seventh point पे आ गया इंडिया। और इसका अगर हम लोग एब्रीविएशन ले लें, शॉर्ट में ले लें, तो ये आ जाता है, ये आ गया आपका आरसीए और बीसीए। तो इसको आप लोग ये देख लीजिए कि इंडिया से जो बड़ी कंट्रीज हैं, तो यानी छठवें नंबर पे है ए यानी ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद पाँचवें नंबर पे है बी यानी ब्राज़ील, और चौथे नंबर पे है सी यानी चाइना। तो ए बी सी तो यहाँ पे हो गए।
उसके बाद ये आपका R C A C B A, तो आप लोग देख लिए बी ए बी यहाँ पे था और ये ए सी हो गया। ए सी में यहाँ पे अमेरिका है और कनाडा और रसिया तो आप लोगों को वैसे भी याद हो जाएगा। वैसे तो आपको सच बताएं तो ये सारी ही चीज़ें आप लोगों को आराम से याद हो जाएगी जब हम लोग वर्ल्ड geography के साथ साथ जब हम लोग वर्ल्ड मैपिंग कर रहे होंगे। वर्ल्ड मैपिंग की हम लोग एक अलग से पूरी क्लास करेंगे जिसमें हम लोग वर्ल्ड को भी समझेंगे, पूरे MAP को समझेंगे, उसकी जो बहुत महत्वपूर्ण जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं, जो हमारे प्रादेशिक भूगोल वाला पोर्शन है, उसको हम लोग जो है पूरे MAP के ही माध्यम से समझेंगे और MAP के हम लोग सारी महत्वपूर्ण चीज़ों को, महत्वपूर्ण कॉन्टिनेंट्स, महत्वपूर्ण कंट्रीज़ और जो बहुत महत्वपूर्ण जो रिवर्स हैं या माउंटेन्स हैं, लेक्स हैं, उनको भी हम लोग समझ रहे होंगे। ठीक है, तो वहाँ पे हम लोग ये सब चीज़ें आपको उस समय बच्चों के खेल लगेंगी। अभी आपको ज़रूर थोड़ा सा ये मुश्किल लग रहा होगा कि कैसे याद करें रसिया कनाडा, लेकिन उस समय आप लोग इसको आपके माइंड में एक इमेज छप जाएगी, अच्छा रसिया इधर, कनाडा इधर, फिर उसके बाद जो है हमारा ये आ गया, अमेरिका आ गया, चाइना आ गया, ब्राज़ील आ गया, ऑस्ट्रेलिया आ गया, इंडिया आ गया, तो पूरा आप लोग फिर इस तरह से उसको मैनेज करेंगे। ठीक है, तो ये आपका हो गया जो आ, मतलब आपका जो क्षेत्रफल और जनसंख्या के स्तर पे हम लोग ने देखा कि इंडिया कहाँ स्टैंड करता है। एक लास्ट पॉइंट अगर हम लोग देखें कि सबसे आखिरी जो आज की क्लास का पॉइंट है कि जो इंडिया है उसमें इस समय कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं। अगेन बहुत ही बच्चों वाला प्रश्न है, पर चूंकि इधर बीच कुछ चेंजेस हुए हैं इसलिए ये प्रश्न भी आप लोगों के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। तो देखिए ओरिजिनली इंडिया में थे, वैसे इस समय जो है वो हैं 28 राज्य हैं, 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। देखिए आप लोग बहुत लंबे समय तक ये सुनते आ रहे थे कि भारत में 28 राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेश हैं, लेकिन जब 2014 में तेलंगाना जुड़ा तो फिर ये हो गया 29 राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेश। उसके बाद जब ये आपका जम्मू कश्मीर जो है वो राज्य से हटा के उसमें दो हम लोग जो है जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो यूटीज बना दी गई, तो फिर ये फिर से हो गया था 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश। लेकिन अभी हाल ही में 2020 में क्या हुआ कि जो हमारा दादरा नगर हवेली और दमन और दीव था, उन लोगों को हम उन दो यूटीज को एक में मिला दिया गया। तो जब उनको एक में कर दिया गया तो ये 9 से फिर से 8 हो गई। तो वर्तमान में जो है इतनी बातें अगर आपको ना भी याद रहें कोई बात नहीं, आप केवल और केवल ये याद कर लीजिए कि ये 28 स्टेट्स हैं और 8 यूटीज हैं, 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। जब हम लोग पॉलिटी पढ़ रहे होंगे तब हम लोग बहुत अच्छे समझेंगे कि ये केंद्र शासित प्रदेश का मतलब क्या होता है, या संघ शासित प्रदेश भी इसको बोलते हैं, यूनियन टेरिटरीज। तो वो क्या होती हैं, अभी फिलहाल आप ये समझिए कि 28 राज्य हैं और 8 जो है केंद्र शासित प्रदेश हैं। एक इसमें तथ्य आप लोगों को और याद करना है कि जो नवीनतम जो केंद्र शासित प्रदेश है वो कौन सा है, तो वो है आपका दादरा व नगर हवेली, दादरा व नगर हवेली तथा दमन और दीव। ये पहले दोनों अलग-अलग यूटीज थे, लेकिन बहुत छोटे-छोटे थे, मैनेज करने में दिक्कत होती थी। सारी प्रशासनिक जो मशीनरी है वो सब अलग-अलग मैनेज करना जो कॉस्ट एफिशिएंट भी नहीं होता था और मैनेज करने में प्रॉब्लम होती थी, इसलिए इसको जो है एक में कर दिया गया, इसलिए यहाँ पे संख्या 8 यूटीज हो गई। तो फाइनली आज हम लोग ने देखा कि जो सबसे एक, एक बेसिक जो geography का होता है, Indian geography का, उसको हम लोगों ने आज देखा। इसमें कई सारी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन थी, लेकिन आप लोगों को आज की क्लास के अंत में एक बहुत राज की बात बताता हूँ कि आपने आज जितनी भी चीज़ें पढ़ी हैं ये सभी जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और सबसे बड़ी बात कि Indian geography के जब भी प्रश्न बनते हैं तो आप ये मान के चलिए कि ये जो शुरुआत के 3 से 4 चैप्टर्स हैं उनसे ज़रूर प्रश्न बनते हैं, उनसे ज़रूर बनते हैं। और इसीलिए हमारी ये कोशिश है कि आप लोगों का Indian geography से ही पोर्शन आपका पहले स्टार्ट किया जाए, ताकि आप लोग प्रश्न में डायरेक्ट, मतलब जब आप लोग पेपर दें तो उसमें आप लोगों को डायरेक्ट भी कई सारे प्रश्न वहाँ पर देखने को मिल जाएं। और इसी का हम लोग आपको नोट्स भी अपने टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कराएंगे, साथ में कुछ और भी नोट्स जो कि आपके विभिन्न एग्जाम्स के लिहाज से ज़रूरी होगा उसको भी हम लोग प्रोवाइड करा रहे होंगे। मतलब ऐसा नहीं कि केवल पीडीएफ ही वहाँ पे मिलेगी, ठीक है, जो कुछ भी इम्पोर्टेंट है वो सब कुछ वहाँ पे आपको मिलेगा, ठीक है। तो आज की geography की क्लास हम इतनी ही रखते हैं, और जब भी अगली geography क्लास होगी उसमें हम लोग भारत के बारे में कुछ और परिचय प्राप्त कर रहे होंगे, जैसे इसकी सीमा रेखा के बारे में, इसके क्या पड़ोसी देश और कितने राज्यों की सीमाएं किससे लगती हैं, या फिर जो तटीय सीमा है वो कितनी है। फिर उसके बाद हम लोग समझेंगे कि जो इसका आ, मतलब द्वीपीय जो प्रदेश हैं जैसे अंडमान निकोबार है, लक्षद्वीप है, उसके बारे में थोड़ा-थोड़ा हम लोग समझेंगे। फिर हम लोग अगले चैप्टर्स आगे के स्टार्ट करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, और लेक्चर को पूरा सुनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।